Hello everyone, this is Pragati. Welcome to my channel Pet Puja with Pragati Singh. Today I am going to make Balushahi. But before that, don't forget to like and share. And if you're watching my channel first time, so please subscribe also and please press the bell icon. So let's start how to make balushahi at home. तो हम यहाँ पे पहले एक एम्प्टी बाउल लेंगे। यहाँ पे हमने वन cup ऑफ मैदा ऐड किया है और वन फोर्थ ऑफ हम फ्रिज में रखा हुआ खट्टा Curd ऐड करेंगे, लाइक दही ऐड करेंगे और टू स्पून हम घी ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब मिक्स करने के बाद हमें केवल टू pinch लाइक वन फोर्थ से भी कम हम Baking powder ऐड करेंगे और ओनली वन pinch हम Baking soda ऐड करेंगे। सिर्फ वन pinch आपको Baking soda ऐड करना है, ज़्यादा नहीं करना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। और अब हम यहाँ इसका एक डो लगा लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके हमारा डो लाइक टू से थ्री स्पून में पानी में हमारा डो अच्छे से लग जाएगा। लाइक हमें जो रोटी चपाती बनाते हैं उससे थोड़ा सा कम सॉफ्ट और पूड़ी से कम हार्ड, लाइक एकदम मीडियम सॉफ्ट डो हमें लगाना है और उसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देना है। तो बस यहाँ डो लग चुका है। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ रही हूँ। तो चलिए अब हम शुगर सिरप लाइक चाशनी तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने वन cup चीनी ली है और इसमें हम हाफ cup पानी ऐड करेंगे। हमें यहाँ दो तार की चाशनी बनानी है क्योंकि बालूशाही के लिए जो चाशनी होती है वो थिक होती है। तो हम केवल हाफ cup पानी ऐड करके इसे अच्छे से उबाल आ जाएगा। उसके बाद हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। फूड कलर ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो ऐड कीजिएगा वरना स्किप कर दीजिएगा। तो अब हम डो की तरफ चलते हैं। यहाँ डो को 10 मिनट हो चुके हैं रेस्ट के और यहाँ मैंने एक साइड में घी मेल्ट होने के लिए लाइक गर्म होने के लिए deep Fry करने के लिए रख दिया है। तो बस अब हम इसमें इसके अलग मतलब सेम साइज़ के अलग अलग लोई ले लेंगे और इसे हमें राउंड राउंड घुमाना है। आप देख सकते हैं किस तरह मैं पेड़ा बना रही हूँ और इसमें हमें सेंटर में खोल करना है लाइक मेदू वड़ा की तरह, या तो फिर जो साबूदाना वड़ा वाला आपने मेरा वीडियो देखा होगा उस तरह मैं इसमें खोल करके इसे हमें deep Fry करने के लिए कढ़ाई में डाल देना है। और जो घी आपका मीडियम गर्म हो जाए, लाइक मीडियम से भी कम ही रहे बस, और उतना गर्म होने के बाद आपको गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देना है। यहाँ पूरी प्रोसेस स्लो फ्लेम पे होगी, तो याद रखिएगा पूरी प्रोसेस हमें स्लो फ्लेम पे करना है। और ऑयल भी हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, केवल मीडियम गर्म करना है, मीडियम से भी थोड़ा कम ही कीजिएगा। तो बस इसी तरह मैं सारे बालूशाही बना के इसमें deep Fry होने के लिए छोड़ रही हूँ, लाइक डाल रही हूँ। और बालूशाही भी आप बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से बनाएंगे और इसे बिल्कुल भी रो, जो रोटी का लो, लोई बनाते हैं उससे हम पूरी चिकनी करते हैं, उस तरह हमें इसे बिल्कुल चिकना नहीं करना है। इसकी लेयर अगर आ रही है तो बहुत अच्छी बात है, आने दीजिए। बस इसका शेप आपको कवर करते हुए बीच में सेंटर में होल करना है, तो ज़्यादा इसे लोई की तरह नहीं मसलना है। बस इसे हम पाँच से सात मिनट एक ही साइड बिल्कुल deep Fry होने देंगे, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। तो अब आप देख सकते हैं इसे कुछ नहीं छेड़ना है, बस इसके बाद मैंने इसे टर्न कर दिया था और दूसरी तरफ भी हम इसे अच्छे से deep Fry कर लेंगे। तो बस इसे टर्न करके दोनों साइड अच्छे से deep Fry कर लीजिए एकदम स्लो फ्लेम पे, और इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये अच्छे से deep Fry हो जाएगा। इसकी लेयर इस तरह दिखने लगेगी, आप देख सकते हैं हो इस तरह पूरी लेयर अच्छे से दिखने लगी। अब बस यहाँ deep Fry हो चुकी है, अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो बस यहाँ हमें सारी बालूशाही को बाहर निकाल लेना है एक प्लेट में और इसे अच्छे से ठंडा होने दीजिएगा। अब ये अच्छे से ठंडी हो जाए उसके बाद हमें इसे चाशनी में, हल्की गर्म चाशनी में डिप करना है और तुरंत निकाल लेना है। तो यहाँ ये ऑलमोस्ट अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे जो हमने चाशनी बनाई थी उसमें मैं वो हल्की गर्म है, बिल्कुल ठंडी चाशनी भी नहीं लेना है, थोड़ी सी मीडियम गर्म है। अब इसमें मैं बालूशाही डिप करूँगी और इसे मैं सर्विंग प्लेट में शिफ्ट कर दूँगी। तो बस एक दो बार ऐसे इसे डिप करना है ताकि सिरप थोड़ा सा इसमें अंदर चला जाए और बस बाहर निकाल दीजिए। तो ये हमारी बालूशाही रेडी है। तो बस इसी तरह सारी बालूशाही को मैं इसमें डिप करके बाहर निकाल दूंगी। आप इस तरह से या इस मेथड से आप बनाएंगे तो हंड्रेड वन परसेंट ये same as it is balushahi ऐसी ही बनेगी। तो बस अब हम इसे भी बाहर निकाल देंगे और इसकी गार्निशिंग के लिए आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स आपके घर में जो भी अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। मैं यहाँ पे पिस्ता ले रही हूँ और इसकी मैं पिस्ता से गार्निशिंग कर दूँगी। बस यहाँ मेरी बालूशाही रेडी है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ घर पे ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स के थ्रू इसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करती हूँ। तो bye bye, see you in next video, take care and please comments के थ्रू बताइएगा कैसी बनी। Bye bye.